हम जब भी किसी को anime सजेस्ट करते हैं तो सामने वाले का एक ही क्वेश्चन होता है कि भाई उसका जनरा क्या है, लेकिन आपको यही ना पता हो कि उस anime का जनरा क्या है। तो सो don't worry, आज की मैं इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ anime के सभी जनरास के बारे में कि वो क्या होते हैं। फिर जॉनरा को एक्सप्लेन करने से पहले मैं एक बात क्लियर कर दूँ कि genre and demographic are both different terms. जी हाँ, demografic का मतलब ही होता है कि वो किस पर बेस्ड है, या फिर कह सकते हैं कि उसकी टारगेट ऑडियंस क्या है, या फिर कौन सी ऑडियंस उसको देखेगी, जैसे कि shonen, shinen, josei. लेकिन जनरा इससे डिफरेंट होता है। जनरा का मतलब होता है कि उस anime के अंदर की थीम क्या है, उस anime में किस टाइप का कंटेंट हमें दिखाया गया है। anime में एडवेंचर है, एक्शन है, रोमांस है, साईफाई है एंड एसेट्रा, बहुत सारे जनराज होते हैं। तो सबसे पहले पहुंचते हैं हम shonen की तरफ कि shonen होता क्या है। Shonen, इसकी टारगेट ऑडियंस जो होती है वो होती है यंग बॉयज़ की। तो मोस्टली इसे यंग बॉयज़ के ध्यान में रखते हुए बनाया जाता है। इसका मतलब ये नहीं है कि हम जैसी लड़कियां उसे नहीं देख सकती कि सिर्फ ये यंग बॉयज़ के लिए ही है, हम उसे भी देख सकते हैं। इसकी स्टोरी फोकस होती है mostly action, adventure, passionate friendship, determination, courage. Shonen anime का सबसे first and most famous example है ड्रैगन बॉल, और उसके बाद हम बात कर सकते हैं Naruto, One Piece, Hunter x Hunter, My Hero Academia and Attack on Titan. अभी मत बोलना कि अटैक ऑन टाइटन shenen है। अटैक ऑन टाइटन की कहानी हमें shenen कैटेगरी के लिए लगती है, लेकिन इसको shonen में कैटेगराइज किया गया था, जिस वजह से अभी भी ये shonen कैटेगरी में ही आती है। तो उसके बाद बात करते हैं शोजो के बारे में। शोजो जो होता है वो shonen का ही अपोजिट होता है, जहाँ पे शोजो यंग गर्ल्स को टारगेट करता है। This anime characterized by its focus on drama, personal growth and romance, जहाँ पे फीमेल लीड को उसकी लाइफ के अप्स एंड डाउन को और उसके लव रिलेशनशिप को दिखाया जाता है, जिससे वो एक्सपीरियंस लेती है और अपने कैरेक्टर की ग्रोथ करती है और अपने आप को मैच्योर बनाती है, जिससे वो लाइफ के चैलेंजेस को फेस कर सके। इसके बेस्ट एग्जाम्पल्स हैं Fruit Basket and Yona of the Dawn, Kamisama Kiss and Snow White with the Red Hair. ये anime को देखने के बाद तुम्हें ये समझ में आ जाएगा कि रोमांस और शोजो anime में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। योना the down, उसमें रोमांस जैसी चीज़ है, साथ में एक्शन एडवेंचर भी है। बात करते हैं shenen के बारे में, तो shenen का मतलब ही होता है यूथ। ऐसी anime मैच्योर मेल्स के लिए बनाई जाती हैं, जिसकी स्टोरी लाइन में काफ़ी मैच्योर कंटेंट होता है, जो कि कवर करता है violence, action, psychological themes, gloomy stories and etcetera. ना सिर्फ ये अडल्ट मैन बल्कि अडल्ट वुमेन भी पसंद करती हैं। और इसके anime के एग्जाम्पल है Berserk, Vinland Saga and Monster. ज़रूरी नहीं है कि हर shenen anime में डार्क स्टोरी हो या फिर वॉयलेंस दिखाया जाए। जैसे कि एग्जाम्पल है स्किप एंड लोफर। अब तुम सोचोगे कि मैं इसका क्यों नाम, एक शोजो anime होगी, लेकिन नहीं, ये एक shenen anime है और इसका जो कंटेंट है वो सीज़न वन के हिसाब से हमें लगता है कि काफ़ी ज़्यादा शोजो और रोमांस वाला होगा। आगे चल के हो सकता है कि इसमें कुछ ऐसी चीज़ें दिखाई जाएँ जो इसे shenen के लिए बनाती हूँ।
तो बात करते हैं josei के बारे में। तो josei anime टारगेट करती है मैच्योर या फिर अडल्ट गर्ल्स को, जहाँ पे josei shows more mature theme just like shinen and the realistic life of women. Josei में इसका अडल्ट वुमेन की लाइफ एक्सपीरियंस और उनका करियर पर्सपेक्टिव दिखाया जाता है, जहाँ पे इनकी थीम होती है रिलेशनशिप, मदरहुड, चैलेंजेस और जैसे कि लव ऑफ किल। और बात करते हैं नेक्स्ट isekai anime के बारे में। तो isekai सबसे ज़्यादा मोस्ट पॉपुलर जनरा में से एक है। isekai anime में प्रोटैगनिस्ट ट्रांसफ़र या फिर रीइंकार्नेशन के थ्रू अनदर वर्ल्ड में पहुंच जाते हैं और उसकी जो पिछली लाइफ होती है वो काफ़ी ज़्यादा बोरिंग होती है या फिर डिप्रेशन भरी होती है। जहाँ पे isekai anime में adventure, drama, action, magic power etcetera हमें दिखाया जाता है और कुछ anime में हरम भी, क्योंकि अगर isekai anime है तो उसमें हरम कॉन्सेप्ट भी होगा ही होगा, जहाँ पे उसके पास सब कुछ होता है, मैजिक पावर, अच्छी शक्ल, स्टेटस नहीं भी होता तो वो कमा लेता है और साथ में होती है बहुत सारी लड़कियाँ <laughs> क्योंकि हरम है। तो isekai की बेस्ट anime में से एक है री जीरो, तेंसुरा, jobless reincarnation. तो isekai में एक और कॉन्सेप्ट होता है reverse isekai का, जहाँ पे एम सी एक Fantasy वर्ल्ड से रीइंकार्नेटेड या फिर ट्रांसपोर्ट होके हमारे रियल वर्ल्ड में, यानी कि जैसे अर्थ होता है नॉर्मल मॉडर्न लाइफ में पहुंच जाता है। और इसका बेस्ट एग्जांपल है devil is a part timer, uncle from another world. तो बात करते हैं हरम anime के बारे में। तो पहले ही बता दूं, this genre is not my cup of tea. मैंने दो चार anime देखे हैं, उसके बाद मुझे बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो जाती है। हरम anime में मेल कैरेक्टर से multiple females character romantically interested होती है और उसके पीछे पड़ी होती है और काफ़ी ज़्यादा उसको कोशिश करती है उसके दिल जीतने का। हरम anime में लड़कियों को तो काफ़ी हॉट हॉट दिखाया जाता है, जिसके कंपैरिजन में एम सी तो कुछ भी नहीं होता है। It's my personal opinion, like rent a girlfriend. मुझे काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग लगती है क्योंकि इसमें एक लूप बना होता है जहाँ पे सीजन्स तो ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन हमें ये जानने को नहीं मिलता कि एम सी किसके साथ फिक्स हुआ, कौन है उसकी फीमेल लीड। इस वजह से काफ़ी ज़्यादा स्टोरी जो है वो ज़ीरो पर ही पहुँच जाती है। और जैसे इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है couple of cuckoos, the quintuplets and rent a girlfriend. And जब स्टोरी में अपोजिट हो, यहाँ पे लड़की के पीछे मल्टीपल बॉयज़ हो, तो उसे रिवर्स हरम कहा जाता है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है रोमांटिक किलर, लेकिन ये थोड़ा फ्रस्ट्रेटिंग कम है क्योंकि इसमें सिर्फ हरम और रोमांस के अलावा भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें दिखाई गई हैं, तो तुम इसे देख सकते हो, मैं पर्सनली तुम्हें रिकमेंड कर सकती हूँ। उसके बाद बात करते हैं स्लाइस ऑफ लाइफ anime के बारे में। तो slice of life most popular genre में से आता है। स्लाइस ऑफ लाइफ में एम सी की डेली लाइफ को दिखाया जाता है और उसमें कोई एक्शन, एडवेंचर या फिर वर्ल्ड को नहीं बचा रहा होता हमारा एम सी, वो मोस्टली अपनी डेली लाइफ को जी रहा होता है, जहाँ पे स्कूल लाइफ हो सकती है, ऑफिस लाइफ या फिर कोई रिलेशनशिप मोस्टली दिखाया जाता है। क्योंकि ये स्लाइस ऑफ लाइफ anime होते हैं और काफ़ी ज़्यादा एक्शन इसमें नहीं देना होता, तो एनिमेटर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी एनिमेशन इनमें करते हैं और काफ़ी ब्राइट एनिमेशन हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। एक एक स्टेप काफ़ी ज़्यादा अच्छे से दिखाए जाते हैं। Master for cat is depressed again, एक एक एक्शन काफ़ी अच्छी तरीके से उसमें एनिमेट किया गया है और इसके काफ़ी अच्छे एग्जाम्पल्स हैं नीची साइकी, बडी डैडीज़। अगर स्लाइस ऑफ लाइफ में थोड़ा सा एक्शन देखना चाहते हो तो स्पाई एक्स फैमिली देख सकते हो। और उसके बाद बात करते हैं अच्छी एनिमेज़ के बारे में। तो पहले ही बता दूँ, echhi animes hentai anime नहीं होती हैं, लेकिन मैं नहीं देखती इसे।
मम्मी मैं नहीं देखती। echhi anime में एक लिमिट तक मैच्योर कंटेंट होता है। इन anime में अडल्ट ह्यूमर होता है, सेक्सुअल थीम होती है, बट इससे ज़्यादा आर रेटेड कंटेंट इसमें नहीं दिखाया जाता है, जैसे कि prison school, Kill la Kill and warning. In anime को तुम पब्लिकली नहीं देख सकते और पेरेंट्स के सामने भी नहीं देख सकते। तुम्हारा वाईफाई का कनेक्शन और तुम्हारा पब्लिक से रिलेशन सब खत्म हो जाएगा। तो बात करते हैं अगला sci-fi anime के बारे में। तो साइंस फिक्शन anime एक ऐसा वर्ल्ड दिखाता है जहाँ पे इमेजिनेटिव एंड फ्यूचरिस्टिक वर्ल्ड होता है, highly developed technology, time travel and space science जैसी चीज़ें होती हैं, like Steins Gate, Trigun, Akudama Drive.
तो अब बात करते हैं अपने लास्ट जनरा के बारे में जो है mecha anime. तो मेका का मतलब जापानीज में होता है रोबोट या मैकेनिज्म। तो सबसे ज़्यादा इन anime में दिखाया जाता है रोबोट, काइबोर्ग या फिर बहुत सारे रोबोटिक इक्विपमेंट। इसके सबसे मोस्ट फेमस anime है गंडम और इवेंजलियन। अगर तुम्हें और mecha anime पता हो तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना ताकि मैं उन्हें देख सकूँ।
और मुझे इसके ज़्यादा एनिमेज नहीं मिले, शायद मैंने देखी भी होंगे तो मुझे नहीं पता वो mecha anime में आता है। तो मुझे बताना कि क्या छियासी में mecha anime में आता है, क्योंकि छियासी मैंने देखा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा anime है। मैं रिकमेंड कर सकती हूँ कि तुम इसको ज़रूर देख लेना। दो सीज़न है, एक दिन या दो दिन में तुम ख़त्म कर सकते हो।
And that's it for today. अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और सब्सक्राइब करे बिना जाना मत। Bye bye.